nios बोर्ड में एग्जाम्स दे देने के बाद आप सभी को यह पता होना चाहिए कि पास होने के लिए मिनिमम कितने मार्क्स चाहिए। थ्योरी, टीएमए और प्रैक्टिकल, क्या इन तीनों को मिलाकर पास होना होता है या इन तीनों में अलग-अलग पास होना होता है? आखिर nios बोर्ड का Passing Marks क्या है या फॉर्मूला क्या है, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को यही बताने वाला हूं, जो कि nios बोर्ड के द्वारा एक न्यू नोटिफिकेशन डिक्लेयर करके बताई गई है। इस नोटिफिकेशन में बताई गई सभी जानकारी आप सभी के बहुत काम की है, यही आपको बताएगी कि आप होगे फेल या होगे पास। मैं मनीष वर्मा, आप सभी को स्वागत है हमारे चैनल पे। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि कोई भी टॉपिक आपसे मिस ना हो जाए। आप सभी को यह पता होगा कि nios बोर्ड में पास होने के लिए 33% चाहिए और इस हिसाब से देखा जाए तो एक बच्चे का यहाँ पे रिजल्ट है, इसके सोशल साइंस के अंदर 19 नंबर आए हैं थ्योरी के अंदर, और टीएमए के अंदर आए हैं इसके 17 नंबर। 19 और 17 मिला के हो जाते हैं 36, फिर भी ये बच्चा फेल हो गया। That means पास होने के लिए क्या 33% चाहिए या उससे ज्यादा या इससे कम, क्या है पास परसेंटेज, आपको मैं बताता हूं इस पूरे फॉर्मूले को एक एग्जांपल के साथ। सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि nios बोर्ड के द्वारा ये जो नोटिफिकेशन डिक्लेयर की गई है, ये नोटिफिकेशन आप सभी को बताती है कि आप सभी को टीएमए, प्रैक्टिकल और थ्योरी इन तीनों के अंदर अलग-अलग पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए या इन तीनों को मिलाकर पास होने के लिए आप सभी को कितने मार्क्स चाहिए क्लास 10th में और क्लास 12th के अंदर। ये जो बता रहा हूं ये public examination और ऑन डिमांड एग्जामिनेशन दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए है। बस ऑन डिमांड के अंदर टीएमए नहीं होता और public examination में टीएमए होता है, बस यही डिफरेंस है। अगर मुझे आपको ये पूरा मुद्दा सिर्फ एक ही लाइन में समझाना हो तो सिंपल है ये, जिस भी सब्जेक्ट के अंदर आपका प्रैक्टिकल नहीं होता उस सब्जेक्ट के अंदर पास होने के लिए आपको 33 नंबर चाहिए और जिस सब्जेक्ट के अंदर आपका प्रैक्टिकल होता है उस सब्जेक्ट में पास होने के लिए आपको 26 नंबर चाहिए। लेकिन इसके बावजूद भी कई बच्चे इतने मार्क्स लेकर आते हैं फिर भी वो फेल हो जाते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि वो एक फॉर्मूले में पास होते हैं और जो nios बोर्ड का सेकंड फॉर्मूला है इसके अकॉर्डिंग वो फेल हो जाते हैं। और आज आप सभी को बताऊंगा वो मैं दोनों फॉर्मूले जो कि nios बोर्ड के द्वारा इस नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि कौन होगा फेल और कौन होगा पास। मैं इस टॉपिक को आपको बिल्कुल शुरुआत से बताता हूं, जिसको nios बोर्ड के बारे में कुछ भी नहीं पता, जिसको जीरो नॉलेज है, वो भी सब कुछ जान जाएगा। सबसे पहले आप ये देखिए, ये nios बोर्ड का रिजल्ट है। रिजल्ट जब भी आपका nios बोर्ड का आता है तो उसमें इन तीनों के मार्क्स को कैलकुलेट किया जाता है, टीएमए, प्रैक्टिकल और थ्योरी। इसलिए जब आप रिजल्ट देखोगे तो इन तीनों के लिए अलग से कॉलम होता है। थ्योरी का ये रहा, इसमें थ्योरी का मार्क्स ऐड किए जाते हैं। इधर प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल सभी में नहीं होता, जिस भी सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल होता है उसके मार्क्स यहाँ पे लिखे जाते हैं अगर आपने प्रैक्टिकल दिया है। और टीएमए सभी सब्जेक्ट के अंदर होता है, इसलिए टीएमए के मार्क्स सभी सब्जेक्ट में लिखे जाते हैं। और फिर फाइनली इन तीनों को टोटल करके आपके टोटल मार्क्स लिखे जाते हैं। और अगर आप उस सब्जेक्ट में पास हो तो यहाँ पे पास लिखा जाता है, that means P लिखा जाता है। अगर आप फेल हो तो उस सब्जेक्ट के अंदर यहाँ पे एस वाई सी लिखा जाता है, that means उस सब्जेक्ट का एग्जाम आपको दोबारा देना होगा। तो ये आपका पूरा रिजल्ट होता है।
बट Passing Marks क्या है, इससे पहले आपको ये समझना होगा कि nios बोर्ड के अंदर जो सब्जेक्ट्स हैं ये अलग-अलग होते हैं और अलग-अलग सब्जेक्ट्स में पास होने के लिए मार्क्स भी अलग-अलग चाहिए। तो टॉपिक पे आगे बढ़ने से पहले एक बार हम nios बोर्ड के सब्जेक्ट्स को समझ जाते हैं। nios बोर्ड के अंदर दो तरह के सब्जेक्ट्स होते हैं, पहला वो जिसके अंदर प्रैक्टिकल भी होता है और दूसरा वो जिसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं होता। इसलिए इन दोनों सब्जेक्ट्स के अंदर जो passing criteria है वो अलग-अलग है। अब इन दोनों में पास होने का क्राइटेरिया कौन सा है अभी हम ये आगे समझेंगे, लेकिन इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो nios बोर्ड में टीएमए होता है, टीएमए का मतलब असाइनमेंट, ये सभी सब्जेक्ट्स के अंदर बनाया जाता है। तो फाइनली जब आपका रिजल्ट आता है तो आप सभी को थ्योरी के मार्क्स जो फाइनल आप एग्जाम देकर आए हो, प्रैक्टिकल का मार्क्स जो आप फाइल सबमिट करवा के आए हो, और टीएमए के मार्क्स जो आपने अपना असाइनमेंट सबमिट करवाया है ऑनलाइन तरीके से, इन तीनों के मार्क्स को ऐड करके टोटल करके आपको मार्क्स दिया जाता है। और फाइनली जो आपका ओरिजिनल मार्कशीट आता है उस पर भी इन तीनों के मार्क्स 100 होते हैं। तो अब आपको इतना समझ में आ गया कि आपके लिए Theory, Practical और टीएमए इन तीनों के मार्क्स बहुत जरूरी है। अब एक बार हम ये देख लेते हैं कि प्रैक्टिकल वाले कौन से सब्जेक्ट है और विदाउट प्रैक्टिकल वाले कौन से सब्जेक्ट है। जब मैं आगे आपको समझाऊंगा तो वहां पे ये चीजें काम आएगी। तो चलिए हम पहले जानते हैं क्लास 10th के सब्जेक्ट्स। ये सब्जेक्ट प्रैक्टिकल वाले हैं, that means इन सब्जेक्ट्स के अंदर प्रैक्टिकल भी होता है, थ्योरी भी होता है और टीएमए भी होता है। और ये आपके जो सब्जेक्ट्स हैं इसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं होता, बस थ्योरी और टीएमए होता है, क्योंकि टीएमए सभी सब्जेक्ट्स में होता है। और ये कुछ वोकेशनल सब्जेक्ट हैं क्लास 10th के अंदर। इस लिस्ट में आपके जितने भी सब्जेक्ट्स दिए गए हैं इन सब में प्रैक्टिकल बनाया जाता है। तो जो भी यहाँ पे आपको मैं सब्जेक्ट्स दिखा रहा हूँ इनको थोड़ा ध्यान रखना, जब मैं आगे समझाऊंगा तो आपको चीजें समझ में आएगी। यहाँ पे देखिए ये है क्लास 12th का प्रैक्टिकल सब्जेक्ट। इन सभी सब्जेक्ट के अंदर प्रैक्टिकल भी होता है, थ्योरी भी होती है और टीएमए भी होता है। और इधर है आपका नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट जिसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं होता, बस थ्योरी और टीएमए होता है। तो इस तरीके से ये है 12th का वोकेशनल सब्जेक्ट, जैसे क्लास 10th में देखा हमने। इन सभी वोकेशनल सब्जेक्ट के अंदर प्रैक्टिकल फाइल भी बनाया जाता है, यानी ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। तो इस प्रकार हमें अब ये पता चल गया है कि प्रैक्टिकल और विदाउट प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स के अंदर Passing Marks अलग-अलग है, इसलिए मैंने आपको पहले ही सब्जेक्ट्स दिखा दिए हैं। अब आप जब nios बोर्ड का एग्जाम देते हो तो आपको जो क्वेश्चन पेपर मिलता है, किसी पे 100 मार्क्स लिखा होगा, किसी पे 80 मार्क्स लिखा होगा, किसी पे 60, किसी पे 70 और किसी पे 30। अब आखिर ये अलग-अलग मार्क्स क्यों शो होता है? ये इसलिए ही शो होता है क्योंकि सभी सब्जेक्ट के अंदर Passing Marks भी अलग-अलग है। तो अब तक की इस पूरी कहानी में हमें ये तो पता चल गया कि nios बोर्ड के अंदर दो तरह के सब्जेक्ट होते हैं। पहला वो सब्जेक्ट है जिसके अंदर प्रैक्टिकल बनाया जाता है, दूसरा वो सब्जेक्ट है जिसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं बनाया जाता। तो इन दोनों ही सब्जेक्ट के अंदर Passing Marks भी अलग-अलग है। तो मैं एक एक करके आपको समझाऊंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं उन सब्जेक्ट्स की जिसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं बनाया जाता, चाहे क्लास 10th का हो या क्लास 12th का हो। Passing Marks के अंदर सिर्फ टीएमए और थ्योरी के मार्क्स ही कैलकुलेट किए जाते हैं। इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि आप सभी को टीएमए के मार्क्स कहां से दिया जाता है। nios बोर्ड के द्वारा इस नोटिफिकेशन में बताया गया है कि टीएमए के मार्क्स थ्योरी का 20% मार्क्स होगा। That means अगर थ्योरी का पेपर 100 नंबर का आ रहा है तो इसका 20% टीएमए को दे दिया जाएगा। That means 100 का 20% होता है 20 नंबर, यानी कि 80 नंबर का होगा थ्योरी और 20 नंबर का होगा टीएमए, यानी कि अलग से टीएमए के मार्क्स नहीं होते, थ्योरी का ही 20% टीएमए को दे दिया जाता है। तो यहाँ पे बच्चे यही सोचते हैं कि सभी सब्जेक्ट के अंदर जो टीएमए है वो 20 नंबर का ही होगा, ऐसा नहीं होता। जिसका थ्योरी 100 नंबर का है उसी का टीएमए 20 नंबर का होगा, क्योंकि इसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं होता। और जिसके अंदर प्रैक्टिकल होता है उसका थ्योरी 80 नंबर का होता है और 80 का 20% 16 होता है। दैट मीन्स ऐसे सब्जेक्ट जिसके अंदर प्रैक्टिकल होता है उसके अंदर टीएमए 16 नंबर का होता है। जैसे कि डेटा एंट्री एक सब्जेक्ट है जिसका थ्योरी सिर्फ 40 नंबर का होता है, उसका टीएमए 8 नंबर का होता है। जैसे कि पेंटिंग है, पेंटिंग का जो थ्योरी पेपर है वो सिर्फ 30 नंबर का है, क्योंकि 70 नंबर का प्रैक्टिकल है, तो 30 का 20% 6 नंबर होता है। यानी कि पेंटिंग में जो टीएमए का मार्क्स है वो 6 नंबर है। जिस सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल नहीं है जैसे कि हिंदी, इंग्लिश, उसके अंदर टीएमए 20 नंबर का होता है। अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि टीएमए कितने मार्क्स का होता है। सभी सब्जेक्ट के अंदर टीएमए 20 नंबर का नहीं होता। अगर आपके पेंटिंग में 2-3 नंबर आ गए तो आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि मेरे को 20 में से 2-3 नंबर मिला है, ये आपको 6 में से 2-3 नंबर मिला हुआ है जो कि सही नंबर है। तो ये हो गया आपका टीएमए का नंबर। अब हम बात करते हैं ऐसे सब्जेक्ट्स की जिसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं होता, यानी कि विदाउट प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट। इस सब्जेक्ट्स के अंदर पास होने के लिए आपको कितने मार्क्स चाहिए। अब मैं जो बताने जा रहा हूं वो दोनों ही क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है, क्लास 10th और 12th के स्टूडेंट्स के लिए। तो अभी हमने ये देखा था कि एनएस बोर्ड का जब रिजल्ट आता है तो उसमें तीनों के मार्क्स ऐड होते हैं, थ्योरी का, टीएमए का और प्रैक्टिकल का। बट ये जो सब्जेक्ट है ये विदाउट प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, जैसे Hindi, English, social science, political science, history, इनके अंदर प्रैक्टिकल नहीं होता। तो इन सब्जेक्ट का जो क्वेश्चन पेपर है वो 100 मार्क्स का आता है, इसमें प्रैक्टिकल नहीं होता, इसलिए प्रैक्टिकल का जो कॉलम है इसमें नहीं होगा, इसमें बस थ्योरी और टीएमए होगा। तो 100 नंबर का जो क्वेश्चन पेपर है इसमें से 20 नंबर टीएमए का होता है और 80 नंबर थ्योरी का होता है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए। एनएस बोर्ड के द्वारा इस नोटिफिकेशन में जो बताया गया मैं आपको वही बताने जा रहा हूं, और इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप सभी को पास होने के लिए दो फॉर्मूला दिया गया है और इन दोनों फॉर्मूला के अकॉर्डिंग आपको पास होना है, तभी आप पास माने जाओगे। सबसे पहला फॉर्मूला हमारा ये कहता है कि आपके 33% मार्क्स होने चाहिए थ्योरी के अंदर। सेकंड फॉर्मूला है 33% aggregate in the subject. Aggregate का मतलब होता है कि उस सब्जेक्ट के अंदर थ्योरी और टीएमए इन दोनों को मिलाकर भी आपको 33% लेकर आना होगा। इसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं है, इसलिए इसमें थ्योरी और टीएमए इन दोनों को मिलाकर भी आप सभी के 33% आना चाहिए। अगर आपको ऐसे सब्जेक्ट में पास होना है जिसमें प्रैक्टिकल नहीं होता क्लास 10th या 12th में, तो उस सब्जेक्ट में पास होने के लिए आप सभी को थ्योरी के अंदर 80 में से 26 नंबर लेकर आना है, तो आप फर्स्ट फॉर्मूले के अकॉर्डिंग पास माने जाओगे। और अगर आप थ्योरी में सिर्फ 26 नंबर लेकर आए हो और आपने टीएमए नहीं दिया, तो आप सेकंड जो फॉर्मूला कहता है एग्रीगेट, एग्रीगेट का मतलब होता है थ्योरी और टीएमए इन दोनों को मिलाकर पास होना। अगर आपने टीएमए दिया है तो थ्योरी और टीएमए इन दोनों के मिलाकर भी आप सभी के यानी कि 100 में से भी 33 नंबर होना चाहिए, ये कंपलसरी है, तभी आप एग्रीगेट पास होगे और तभी आपको फाइनली पास माना जाएगा। यानी कि 100 में से भी 33 चाहिए और 80 में से 26 चाहिए। और अगर आप टीएमए नहीं देते हो तो आप सभी को 80 में से ही 33 नंबर लेकर आना होगा, क्योंकि आपने टीएमए नहीं दिया है। अब इस फॉर्मूले का मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ जिसमें दोनों फॉर्मूले के अकॉर्डिंग बच्चा पास होता हुआ होगा तभी वो पास होगा। देखिए सबसे पहला फॉर्मूला क्या कहता है कि 33% चाहिए उस बच्चे को थ्योरी के अंदर, और 33% का मतलब होता है 80 में से 26 नंबर आना चाहिए तभी वो पास होगा। यहाँ पे देखिए ये सब्जेक्ट है सोशल साइंस का। सोशल साइंस में इस बच्चे को 19 नंबर मिला थ्योरी के अंदर। दैट मीन्स फर्स्ट फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इसको थ्योरी में 33% लेकर आना है और 80 का 26 होता है 33%, इसलिए थ्योरी के अंदर ये फेल हो गया। अगर आप फर्स्ट फॉर्मूले में ही फेल हो जाते हो तो सेकंड फॉर्मूले का कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाता। तो फर्स्ट फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर आप पास नहीं हुए तो आपका यहाँ पे एस वाई सी आ जाएगा। दैट मीन्स आपके 80 में से 26 नंबर आना कंपलसरी है। 26 से अगर 25 नंबर भी आए हैं तो भी आपको फेल कर दिया जाएगा। 26 मतलब 26 नंबर आपके होने ही चाहिए थ्योरी के अंदर पास होने के लिए। एक रिजल्ट आपको मैं और दिखाता हूं, ये देखिए इस बच्चे के इंग्लिश में आया हुआ है 26 नंबर, यानी कि थ्योरी के अंदर पास होने के लिए जो 80 में से 26 नंबर चाहिए इस बच्चे के 26 नंबर आ गए हैं। ये देखिए आप, थ्योरी के अंदर ये पास हो गया, यानी कि फर्स्ट फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ये हो जाता है पास। जो सेकंड फॉर्मूला कहता है हमारा 33% एग्रीगेट भी होना चाहिए उस सब्जेक्ट के अंदर, यानी कि थ्योरी और टीएमए इन दोनों को मिलाकर भी उसके 33% होना चाहिए, यानी कि 100 में से 33 नंबर होना चाहिए। और जरा देखते हैं इस रिजल्ट के अंदर इस बच्चे के थ्योरी और टीएमए इन दोनों को मिला दे हम तो 42 नंबर हो जाता है। दैट मीन्स ये बच्चा इस सब्जेक्ट के अंदर हो जाता है पास, यानी कि 100 में से 33 नंबर भी होना चाहिए तभी आपका यहाँ पे पास लिखा आएगा। और अगर आपका 80 में से 26 नंबर है तो सिंपल आप इसमें पास होगे। आपका ये जो रिजल्ट वाला कॉलम है इसमें पी तभी लिखाएगा जब आपका टोटल 100 में से 33 नंबर आया है। अब मैं एक एग्जांपल आप सभी को और देता हूं, ये आपका और डाउट क्लियर कर देगा। फर्स्ट फॉर्मूला ये कहता है कि इस बच्चे के 80 में से 26 नंबर चाहिए, 80 में से 36 नंबर आ गए, यानी बच्चा ये थ्योरी में पास है। 80 में से 26 वाला पास होता है, क्लास 10th हो या 12th हो, जिस सब्जेक्ट के अंदर प्रैक्टिकल नहीं होता। और अब सेकंड फॉर्मूला ये कहता है कि थ्योरी और टीएमए इन दोनों को मिलाकर यानी कि 100 नंबर में से भी 33 नंबर होना चाहिए। आप जरा यहाँ पे देखिए इस बच्चे ने अपना टीएमए भी नहीं दिया है, और टीएमए नहीं दिया तो एग्रीगेट वाले फॉर्मूले में टीएमए कट जाएगा। यानी कि एग्रीगेट में क्या होता कि इसको 100 में से 33 नंबर लेकर आना होता, तभी ये एग्रीगेट पास माना जाता। अब इसने टीएमए दिया ही नहीं तो ये फॉर्मूला गया। अब अब इसको क्या करना होगा, 80 में से 26 लाना था थ्योरी में पास होने के लिए, अब इसको 80 में से 33 लेकर आना होगा अगर बच्चे ने टीएमए नहीं दिया तो। अब जरा देखिए आप, इस बच्चे के 26 नहीं बल्कि 36 नंबर है। अब ये बच्चा ये टीएमए देता नहीं देता फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसके 36 नंबर आगे थ्योरी में, फाइनली ये हो गया यहाँ पे पास। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ बच्चों को टीएमए देना चाहिए। टीएमए आप सभी को पास होने में बहुत हेल्प करती है। अगर आप सभी 80 में से सिर्फ 26 नंबर लेकर आ गए और एग्रीगेट में आपने टीएमए नहीं दिया, जैसे इस बच्चे ने टीएमए नहीं दिया लेकिन इस बच्चे के 36 के जगह यहाँ पे 26 नंबर होता तो ये बच्चा फेल हो जाता। इस बच्चे के 36 नंबर है, दैट मीन्स ये 33 नंबर 80 में से ही लेकर आ गया है, इसलिए ये बच्चा यहाँ पे पास हो गया है।
इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप टीएमए नहीं देते हो तो आप सभी को 33 नंबर लेकर आना होगा इंडिविजुअल थ्योरी में से ही, क्योंकि यहाँ पे टीएमए का मार्क्स तो है नहीं। और अगर आप टीएमए देते हो तो आप सभी को थ्योरी और टीएमए इन दोनों को मिलाकर ही 33 नंबर लेकर आना है फाइनली पास होने के लिए। किसी भी सब्जेक्ट्स के अंदर जिसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं होता, यानी विदाउट प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट में क्लास टेंथ में या ट्वेल्थ में। अभी हमने बात करी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के विदाउट प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट्स में पास होने के लिए हमें तैंतीस नंबर चाहिए, हमें ये समझ में आ गया। लेकिन अब हम बात करते हैं विद प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट में, और विद प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट के अंदर क्लास टेंथ में अलग फॉर्मूला है और क्लास ट्वेल्थ के अंदर अलग फॉर्मूला है। क्लास टेंथ के अंदर जो थ्योरी का पेपर है प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट्स में वो सिर्फ 68 मार्क्स का ही होता है, क्योंकि 85 में से 17 नंबर जो कि थ्योरी का 20 परसेंट होता है ये आप सभी के टीएमए को दे दिया जाता है, और फाइनली 15 नंबर का सेपरेट होता है आप सभी का प्रैक्टिकल, और आप तीनों को ऐड करोगे तो हो जाता है आपका 100 मार्क्स। अब जो क्लास टेंथ में पास होने का जो फॉर्मूला है वही सेम दोनों फॉर्मूला है। फर्स्ट फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आप सभी को 33 परसेंटेज मार्क्स लेकर आना है। अगर क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स के इन दोनों को मिलाकर 33 परसेंटेज आ जाता है तो आप सभी उस सब्जेक्ट की थ्योरी में पास माने जाओगे। ये हो गया फर्स्ट फार्मूला। और सेकंड फार्मूला है 33% एग्रीगेट होना चाहिए उस सब्जेक्ट में। क्लास टेंथ के अंदर जिस सब्जेक्ट के अंदर प्रैक्टिकल होता है ऐसे सब्जेक्ट्स में पास होने के लिए आपको मिनिमम 27 नंबर लेकर आना है अगर आप सभी उस सब्जेक्ट के थ्योरी में पास होना चाहते हो। और ये 27 नंबर आप क्या चाहेंगे, ये 27 नंबर आप सभी को थ्योरी और प्रैक्टिकल इन दोनों के मार्क्स को मिलाकर लेकर आना है। अब जैसे यहाँ पे देखिए आप थ्योरी का जो है वो 68 नंबर का है और प्रैक्टिकल 15 मार्क्स का होता है, इन दोनों को मिलाओगे तो 83 हो जाता है। 83 में से अगर आप सभी के 27 नंबर आ गए तो उस सब्जेक्ट के थ्योरी में आप सभी को पास माना जाएगा। बस यहाँ पे आपको एक चीज का ध्यान रखना है, यहाँ पे थ्योरी और प्रैक्टिकल इन दोनों के मार्क्स को ऐड कर कर आपको पास कर दिया जाता है। ये क्लास टेंथ की बात हो रही है। अब मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। क्लास टेंथ का एक सब्जेक्ट है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इस बच्चे की थ्योरी के अंदर सैंतीस नंबर आए हैं और इस बच्चे ने टीएमए दिया नहीं है, तो हमें टीएमए यहाँ पे नहीं देखना, हमें देखना है फर्स्ट फॉर्मूले में थ्योरी और प्रैक्टिकल, आपके इन दोनों को मिलाकर आने चाहिए सत्ताईस नंबर। अब देखते हैं इसके थ्योरी में सैंतीस नंबर है और प्रैक्टिकल में दस नंबर है, इन दोनों को भी ऐड करते हैं हम तो हो जाता है फोर्टी सेवन और चाहिए सिर्फ सत्ताईस नंबर। फाइनली ये बच्चा हो जाता है यहाँ पे pass. First formula. Second formula देखते हैं हम। थर्टी थ्री परसेंट चाहिए एग्रीगेट में पास होना। एग्रीगेट का मतलब होता है थ्योरी, टीएमए और प्रैक्टिकल, इन तीनों को मिला दे तो सौ का हमें चाहिए तैंतीस नंबर। अब देखते हैं हम जरा होम साइंस के अंदर इस बच्चे के थ्योरी के अंदर सत्ताईस नंबर आया है, प्रैक्टिकल इस बच्चे ने दिया नहीं है तो इसके सिर्फ सत्ताईस नंबर ही रह गए, ये बच्चा हो गया फेल, क्योंकि पास होने के लिए इन तीनों के मार्क्स को ऐड किया जाएगा। और इस बच्चे ने इस सब्जेक्ट में ना ही प्रैक्टिकल दिया और ना ही टीएमए दिया, तो प्रैक्टिकल और टीएमए ना देने के कारण भी आप सभी हो जाते हो फेल। इसलिए ये दोनों ही चीज देना कंपलसरी है, पास होना है तो। ऐसे एक सब्जेक्ट और है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इस सब्जेक्ट के अंदर इस बच्चे के थ्योरी में आए फिफ्टीन नंबर प्रैक्टिकल इसने दिया नहीं इसलिए एब्सेंट है, और टीएमए में इसके 15 नंबर है और टोटल हो जाते हैं इसके 30 नंबर। पास होने के लिए चाहिए 33 नंबर, ये हो गया फेल। यानी कि जो आपके एग्रीगेट मार्क्स है इन तीनों को मिलाकर 33 नंबर जो चाहिए ये आपको लाना ही होगा, तभी आप पास माने जाओगे। जैसे एक एग्जांपल मैं और देता हूँ, इसके यहाँ पे जो 27 नंबर आए हैं, अगर इसके यहाँ पे ये 33 नंबर आ जाते हैं थ्योरी के अंदर और प्रैक्टिकल ये दे देता और इसके यहाँ पे 12 नंबर इसको मिल जाते हैं, मैंने एग्जाम्पल दिया ये, और अगर ये टीएमए देता या नहीं देता फिर भी चलता, क्योंकि थ्योरी और प्रैक्टिकल मिलाकर ये पास हो जाता। 33 और 12 इन दोनों को जोड़ेंगे हम तो 39 नंबर हो जाएगा और पास होने के लिए चाहिए सिर्फ 33 नंबर, दैट मीन्स पास। यानी कि पास होने के लिए थ्योरी और प्रैक्टिकल के मार्क्स बहुत ज़्यादा ही जरूरी है, 33 नंबर आएंगे तभी पास माने जाओगे। तो ये हो गई क्लास 10th के विद प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट की बात। लेकिन विद प्रैक्टिकल में भी कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसके अंदर Passing Marks अलग है। जैसे पेंटिंग की बात करूं मैं तो पेंटिंग के अंदर जो थ्योरी होता है वो 24 नंबर का होता है और प्रैक्टिकल जो होता है वो आपका 70 नंबर का होता है और टीएमए 6 नंबर का होता है। टोटल हो गया 100 नंबर। डेटा एंट्री पास होना है तो थ्योरी और प्रैक्टिकल को मिलाकर 30 नंबर आना चाहिए और पेंटिंग में पास होना है तो थ्योरी और प्रैक्टिकल मिलाकर 31 नंबर आना चाहिए। मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूं जो कि बहुत मजे की बात है क्लास 10th वाले स्टूडेंट्स के लिए। ये देखिए पेंटिंग सब्जेक्ट है, इस बच्चे ने पेंटिंग का थ्योरी पेपर दिया ही नहीं, एब्सेंट है ये उसमें। प्रैक्टिकल इसने दे दिया, प्रैक्टिकल में 70 में से इसके 69 नंबर आए हैं और इसने टीएमए दिया, टीएमए में 6 में से इसके 5 नंबर आ गए, टोटल हो गए 74 मार्क्स। क्लास 10th में आप थ्योरी दो या मत दो, क्योंकि थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों को मिलाकर पास होना होता है। अगर थ्योरी और प्रैक्टिकल इन दोनों को मिलाकर 31 नंबर आए तो भी पास हो जाओगे। अगर आपने सिर्फ प्रैक्टिकल दिया और उसी में से सिर्फ Passing Marks लेकर आ गए फिर भी आप पास हो जाओगे। जैसा कि यहाँ पे आपके सामने एक रिजल्ट दिखा रहा हूं मैं, इस बच्चे ने थ्योरी दिया ही नहीं, इसके 70 में से 69 नंबर सिर्फ प्रैक्टिकल में आ गए। ये पेपर देने नहीं गया, सिर्फ इसने प्रैक्टिकल एग्जाम दिया और इसी के बेस पे ये थ्योरी पेपर में भी फाइनली पास हो गया। लेकिन ये फॉर्मूला सिर्फ क्लास 10th के स्टूडेंट्स के लिए, क्लास 12th के लिए नहीं है, वहां पे अलग फॉर्मूला है। ऐसे ही सेम क्लास 10th के अंदर डेटा एंट्री के पेपर ये देने नहीं गया, इसने सिर्फ प्रैक्टिकल दिया डेटा एंट्री का और फाइनली इसके अंदर भी पास हो गया, क्योंकि डेटा एंट्री का जो प्रैक्टिकल है वो 60 नंबर का होता है और 60 में से 59 नंबर इसको मिल गए। फाइनली ये यहाँ पे हो जाता है पास। सिर्फ क्लास 10th के अंदर प्रैक्टिकल और थ्योरी इन दोनों को मिलाकर पास होना होता है। और ये जो बात है थ्योरी का एग्जाम ना देना, ये सिर्फ पेंटिंग और डेटा एंट्री के लिए है और बाकी और किसी सब्जेक्ट्स के लिए ये चीज नहीं है, वो भी सिर्फ क्लास 10th के अंदर। अगर आप एग्जाम देने नहीं भी जाते हो बट आपने प्रैक्टिकल दिया है, उसमें मार्क्स आपके अच्छे आ जाते हैं, तो भी आप डेटा एंट्री और पेंटिंग में पास हो सकते हो क्लास 10th के अंदर। तो ये बात होगी क्लास 10th के स्टूडेंट्स के लिए। तो इस तरीके से हमने विदाउट प्रैक्टिकल और विद प्रैक्टिकल क्लास 10th का हमने समझ लिया और क्लास 12th का हमने विदाउट प्रैक्टिकल भी समझ ही लिया है, जो कि क्लास 10th और 12th में सेम है। अब हम समझेंगे क्लास 12th के स्टूडेंट्स के लिए विद प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट्स में पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए। क्लास 12th के अंदर जो क्वेश्चन पेपर है वो 80 नंबर का आता है, क्योंकि 20 नंबर प्रैक्टिकल का होता है और 80 में से 16 नंबर टीएमए को दे दिया जाता है, तो 80 में से 16 माइनस करेंगे हम तो बचेगा 64। दैट मीन्स क्लास 12th के अंदर थ्योरी का एग्जाम 64 का होता है।
टीएमए 16 का होता है और प्रैक्टिकल 20 का होता है। टोटल हो जाता है हमारा 100 मार्क्स। अब हम देखते हैं अपना फर्स्ट फॉर्मूला 33% लेकर आना है separately. That means class twelfth में थ्योरी और प्रैक्टिकल में पास होने के लिए हमें सेपरेट पास होना पड़ता है, यानी सेपरेट हमें मार्क्स लेकर आना है तभी हम पास होंगे फर्स्ट फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। और सेकंड फॉर्मूला सेम है हमारा, 33% हमारा एग्रीगेट होना चाहिए, तीनों को मिलाकर तभी पास माने जाएंगे। फर्स्ट फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम सेपरेट कैसे पास होंगे अब मैं आपको बताता हूँ। तो क्लास ट्वेल्थ के अंदर थ्योरी का एग्जाम है वो 64 नंबर का आता है। तो क्लास ट्वेल्थ में ऐसे सब्जेक्ट जिसके अंदर प्रैक्टिकल होता है उस सब्जेक्ट के अंदर अगर आप सभी के 22 नंबर आ जाते हैं तो आप उस सब्जेक्ट के अंदर पास माने जाते हो। जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ज्योग्राफी, इन सब्जेक्ट्स के अंदर पास होने के लिए आपको 22 नंबर चाहिए, तभी आप थ्योरी में पास माने जाओगे। और बात करते हैं हम प्रैक्टिकल में पास होने के लिए। क्लास ट्वेल्थ के अंदर प्रैक्टिकल 20 नंबर का होता है और 20 में से पास होने के लिए आपको मिनिमम 7 नंबर लेकर आना है, तभी आप प्रैक्टिकल में पास होगे। अगर आप सभी थ्योरी में पास हो गए और प्रैक्टिकल में पास नहीं हुए तो आपके रिजल्ट के अंदर एस वाई सी पी आएगा। एस वाई सी पी का मतलब होता है आपको प्रैक्टिकल दोबारा देना है क्योंकि प्रैक्टिकल में फेल हो। और अगर आप सभी प्रैक्टिकल में पास हो गए, that mean 20 में से 7 नंबर लेकर आ गए और आपके 64 में से 22 नंबर नहीं आए, मान लो आपके 20 नंबर आए या 19 नंबर आए, तो आप सभी के रिजल्ट के अंदर एस वाई सी टी आ जाएगा। That means आप प्रैक्टिकल में पास हो और आप थ्योरी में फेल हो गए और आपको थ्योरी दोबारा देना होगा, इसलिए एस वाई सी टी हो रहा है। और अगर आपके थ्योरी में 22 नंबर और प्रैक्टिकल में 7 नंबर नहीं आता है, इससे कम आता है, तो आप सभी के रिजल्ट में एस वाई सी आ जाएगा। That means आप दोनों में ही फेल हो और आपको दोनों ही दोबारा देना होगा। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट फॉर्मूला कि आपको सेपरेटली 33% लेकर आना है थ्योरी और प्रैक्टिकल के अंदर। अब हम बात करते हैं अपना सेकंड फॉर्मूला, एग्रीगेट भी आपको 33% लेकर आना है। एग्रीगेट का मतलब होता है थ्योरी, टीएमए और प्रैक्टिकल, इन तीनों को मिला दे तो 100 में से भी आप सभी के 33 नंबर होने चाहिए, तभी आपको उस सब्जेक्ट के अंदर पास किया जाएगा। तो सिंपल मैं आपको अब बताऊं, क्लास ट्वेल्थ के अंदर दोनों में अलग अलग पास होना होता है, दोनों में से किसी एक में फेल हो गए तो वो चीज आपको दोबारा देना पड़ जाएगा। और सेकंड फॉर्मूले में ये बताया गया है कि आप सभी को तीनों को मिलाकर भी 33% लेकर आना है और हम तीनों को मिलाएंगे तो हो जाता है 100 मार्क्स और आपको 33 मार्क्स लेकर आना है आउट ऑफ 100, यानी कि 100 में से भी आपके 33 नंबर होने चाहिए। तो इस फॉर्मूले को मैंने बिल्कुल आसानी से समझा दिया। But painting, data entry operation और कंप्यूटर साइंस में पास होने के लिए अलग अलग मार्क्स हैं। कैसे? थ्योरी में 24 में से 8 नंबर लेकर आना होगा पास होने के लिए और प्रैक्टिकल में 70 में से 23 नंबर लेकर आना होगा पास होने के लिए। तो डेटा एंट्री का जो थ्योरी होता है ये 32 नंबर का होता है, प्रैक्टिकल 60 नंबर का होता है और टीएमए 8 नंबर का होता है। तो 32 में से आप सभी को 11 नंबर लेकर आना है थ्योरी में पास होने के लिए और 60 में से 20 नंबर लेकर आना प्रैक्टिकल में पास होने के लिए। कंप्यूटर साइंस का जो एग्जाम होता है वो 48 नंबर का थ्योरी होता है, 40 का प्रैक्टिकल होता है और 12 मार्क्स का टीएमए होता है। और पास होने के लिए 48 में से 16 मार्क्स चाहिए और 40 यानी कि प्रैक्टिकल में से 13 मार्क्स चाहिए कंप्यूटर साइंस में पास होने के लिए।
तो फाइनली इन तीनों सब्जेक्ट्स का मार्क्स क्राइटेरिया अलग है, इसलिए इन तीनों को मैंने आपको अलग से बता दिया है। तो इस तरीके से क्लास ट्वेल्थ में पास होने के लिए आप सभी को थ्योरी में 22 नंबर चाहिए और प्रैक्टिकल में 7 नंबर चाहिए, और जो टीएमए है ये 16 नंबर का होता है और 16 में से पास होने के लिए भी 33% चाहिए, तो 5-6 नंबर तो मिनिमम आ जाते हैं और मैक्सिमम बच्चों के 16 में से 12, किसी के 13, किसी के 15 और किसी के 16 आउट ऑफ 16 भी आ जाते हैं। बट प्रैक्टिकल और थ्योरी इन दोनों में पास होना कंपलसरी है, वो भी अलग अलग। टीएमए दिया है तो भी सही, नहीं दिया है तो भी सही। ऐसा तो है नहीं कि टीएमए नहीं दिए हुए तो आपको दोबारा टीएमए देना कंपलसरी है। आप अगर प्रैक्टिकल में पास हो, थ्योरी में पास हो, तो आप फाइनली उस सब्जेक्ट के अंदर पास ही माने जाते हो। हाँ, टीएमए दे दिया आपने तो आप सभी को हेल्प मिल जाती है, क्योंकि टीएमए आपका 16 मार्क्स का होता है और ये 16 नंबर फाइनली आपको सेकंड फॉर्मूला के अकॉर्डिंग एग्रीगेट पास करवाने में आपकी हेल्प करता है। I hope आपको अभी समझ में आ गया होगा क्लास टेंथ के अंदर पास होने के लिए आपको 33 नंबर ही चाहिए और क्लास ट्वेल्थ के अंदर पास होने के लिए आपको भी 33 नंबर ही चाहिए। बस मैंने इसको थोड़ा एलिबरेट करके समझा है ताकि एक एक चीज आपको समझ में आए। मेरा मानना यह है कि आपके पास इंफॉर्मेशन सही होना चाहिए ताकि रिजल्ट के अंदर 33 नंबर होने के बाद भी अगर आप फेल हो तो आपको ये पता हो कि क्यों फेल हो उस सब्जेक्ट के अंदर। या तो आप सिर्फ थ्योरी में ही पास हुए हो और एग्रीगेट पास नहीं हो सेकंड फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, इसी वजह से आप फेल हुए हो। सभी को ये सारी इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए जब आप अपना रिजल्ट देखो। मैं पिछले 10 सालों से एनएस बोर्ड के स्टूडेंट्स को पास करवाने के लिए मैं अपना पूरा कंट्रीब्यूशन दे रहा हूं अपने सोशल मीडिया और यूट्यूब के माध्यम से। अगर आप सभी भी एनएस बोर्ड के अंदर पास होना चाहते हो तो आप हमारे ऑनलाइन क्लासेस में ज्वाइन हो सकते हो। ऑनलाइन क्लासेस के लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जैसे मैंने आपको अभी यहाँ पे समझाया इसी सेम तरीके से मैं आप सभी के आपके सिलेबस और चैप्टर्स को समझाता हूँ, जिससे कि एग्जाम्स में आप आसानी से पास हो जाते हो। बाकी नोट्स को आप डाउनलोड कर लेना जिसके अंदर एग्जाम्स में आने वाले वो सभी क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो ऑनलाइन क्लासेस और नोट्स इन दोनों की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप जाइए और वहां से इसको डाउनलोड कर लीजिए। ये वीडियो आपको कैसे लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑन कीजिए। ऐसी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पूरे यूट्यूब पे और कहीं नहीं मिलेगी। अपने प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।